Hi everyone, welcome back. आज मैं आपके साथ बिल्कुल यूनिक से achar की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये रेसिपी मेरी मम्मा की है और वो mix achar बहुत ही टेस्टी डालते हैं। बिल्कुल तड़के वाला achar होता है और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसे इंस्टेंट भी खा सकते हैं और पूरे साल भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो रेसिपी को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, पसंद आएगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो सबसे पहले स्टेप वन कर लेते हैं achar का मसाला। कोई भी achar हो उसका मसाला जो है सबसे इंपॉर्टेंट होता है, तो इसकी रेशो का बहुत ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक पैन में चार चम्मच धनिया ले लेंगे, बड़े वाले चम्मच लिए हैं मैंने। दो चम्मच राई ले लेंगे, राई यहाँ पे आप पीली भी ले सकते हैं, मेरे पास काली अवेलेबल थी। उसके बाद दो चम्मच इसमें मेथी दाना और दो चम्मच हम जीरा ले लेंगे और साथ ही में इसमें दो चम्मच सौंफ ले लेंगे और साथ में डाल लेंगे इसमें दो बड़े चम्मच काली मिर्च के और एक चम्मच हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। अब इन सब मसालों को हम हल्का गुनगुना सा गर्म करेंगे, इसीलिए हमने इसे पैन में निकाला है। गर्म करने से एक तो जो इसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो निकल जाता है, जिससे हमें इसे पिसना जो है आसान हो जाता है और साथ ही में इसके जो फ्लेवर्स होते हैं और ज़्यादा एनहांस हो जाते हैं। तो इस तरह से दरदरा हमने पिस लेना है इसको, इसे बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा सा ही रखेंगे। ये जो मसाला है ये ना सिर्फ इस रेसिपी के लिए बल्कि इस मसाले से आप कई तरह के achar डाल सकते हैं और साथ ही में आप इसे पराठों वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं, कई तरह के स्नैक्स में भी इसे यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। चलिए स्टेप टू पे आ जाते हैं achar मेकिंग में। तो हमारा मसाला तैयार हो चुका है। उसके बाद हम एक बड़ी सी कढ़ाई लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर सरसों का तेल लिया है और इससे मैं तकरीबन दो से ढाई किलो achar बनाने वाली हूँ। तो एक लीटर सरसों का तेल हमें इसके लिए चाहिए ही होता है। तो जैसे ही हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें डालेंगे हम चार बड़े प्याज बिल्कुल बारीक कटे हुए। जी हाँ, achar में हम प्याज डालेंगे और इसका फ्लेवर ना बहुत अच्छा आता है, इसीलिए ये achar थोड़ा सा यूनिक है। ये मेरी मम्मा की रेसिपी है और उनका बनाया हुआ ये achar ना बहुत अच्छा लगता है। इसे अगर आप सिंपल प्लेन पराठे के साथ, प्लेन रोटी के साथ भी खाएंगे तब भी बहुत अच्छा लगता है। इस प्याज को हमें अच्छे से पकाना है जब तक ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सा नहीं हो जाता। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे और अच्छे से इसे पकने देंगे। तो जैसे ही प्याज अच्छे से पक जाएगा हम इसमें डालेंगे अदरक की स्लाइसेस, क्योंकि हम mix achar बना रहे हैं तो इसमें अदरक भी डलेगा और साथ ही में लहसुन की भी मोटी-मोटी कलियां डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग या कम ज़्यादा जैसे भी आप इसमें डालना चाहते हैं क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में इसमें हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। हरी मिर्च को मैंने बीच में अच्छे से एक स्लिट लगा दिया था, अच्छे से एक कट लगा दिया था। उसके बाद ही हम मिर्ची को इसमें ऐड करेंगे, बिल्कुल साबुत नहीं ऐड करनी है, एक कट लगा करके ही ऐड। हम मिर्च को ऐड करने के बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और उसके बाद ही हम बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो उसके बाद इसमें अच्छे कलर के लिए चार चम्मच देगी मिर्च ऐड करेंगे। इसमें सिर्फ कलर होगा, ज़्यादा मिर्ची नहीं होती है। अगर आप बहुत ज़्यादा चटपटा achar खाना पसंद करते हैं तो इसके साथ में आप यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं।
उसके बाद इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक यहाँ पे मैंने पाँच छः चम्मच ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक कम ज़्यादा रख सकते हैं। यहाँ पे नमक जो है थोड़ा सा हम हल्का ज़्यादा रखेंगे। अचार में थोड़ा सा ज़्यादा नमक रखा जाता है क्योंकि अचार जो है प्रिजर्वेटिव का काम करता है, तो क्वान्टिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे। उसके बाद एक चम्मच हम इसमें हींग ऐड कर देंगे। हींग भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो अचार का मसाला हमने रेडी करके रखा था। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं, साथ में अगर शलगम ऐड करना चाहते हैं उसका भी अचार साथ में डाल सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे अदरक, लहसुन और थोड़ी सी हरी मिर्च और साथ में गोभी और गाजर इसमें ऐड कर रही हूँ। तो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च इसमें ऐड कर दी है। इन तीनों को तो हमें नॉर्मल वॉश करके सुखा करके इसमें ऐड कर देना है, लेकिन जो हम इसमें गोभी और गाजर ऐड करेंगे उसे हमें पहले अच्छे से वॉश करना है और उसके बाद इसे दो दिन की मैंने धूप लगाई थी और उसके बाद ही हम इसमें गोभी और गाजर ऐड करेंगे। ऐसा करने से उसका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो बिल्कुल निकल जाता है, क्योंकि अचार के ख़राब होने का मेन कारण उसमें मॉइस्चर अगर रह जाए ना वही होता है। तो इसलिए जब भी अचार किसी भी चीज़ का डालें उसे अच्छे से सुखा लें। तो इसे मैंने गोभी को पहले अच्छे से नमक वाले पानी से वॉश कर लिया था और गाजर को नॉर्मल वॉश किया था और अच्छे से इस तरह से कट करके इसे धूप में, आप धूप में भी सुखा सकते हैं। मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर में ही इसे सुखाया था। तो दो दिन के लिए मैंने अच्छे से सुखाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। गोभी को धोने और उसको अच्छे से सुखाने की प्रोसेस मेरे पिछले वाले वीडियो में अवेलेबल है, इसलिए मैंने इसमें नहीं शो करी है। अगर आप देखना चाहते हैं तो उसकी मैं रेसिपी नीचे लिंक उसका शेयर कर दूंगी, ऊपर आई बटन में भी आपको मिल जाएगा, तो उससे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ किलो गोभी ली है और एक किलो गाजर ली है। आप इसकी रेशो कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे एक बड़े से बर्तन में डाल करके या फिर सेम कढ़ाई में अगर आपकी बड़ी है तो। तो यहाँ पे हम ये ध्यान रखेंगे, अगर आपको instant achar चाहिए तो आप इसे इसके लिए बाद थोड़ा सा पका लें गैस पे पाँच से छः मिनट के लिए, जब तक हमारी गोभी और गाजर जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाते। लेकिन अगर आप इसे रखना चाहते हैं, अभी एकदम से नहीं खाना चाहते हैं, तो बस इस स्टेज पे आप इसे बिना फ्लेम के ही पकाएं और अच्छे से मिक्स करके एक जार में आप इसे स्टोर करके रख लें। और इसमें तेल इतना होना चाहिए कि वो अच्छे से डूब जाए ऊपर तक, कम से कम सेवेंटी परसेंट तक ऑयल उसमें रहे, क्योंकि ऑयल भी बहुत अच्छा प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अगर ऑयल उसमें अच्छी क्वांटिटी में रहेगा तो आपका अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा। अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि आपका जो ऑयल है वो कम है तो नॉर्मल आप सरसों का तेल इसमें कच्चा भी ऐड कर सकते हैं। अगर कच्चा खाना नहीं पसंद करते हैं तो थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए और उसके बाद जब वो ठंडा हो जाए तभी इसमें ऐड करें। इसे अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो मसाला है वो सारे में अच्छे से कोट हो जाए। तो यहाँ पे ढाई सौ एम एल के करीब मैंने यहाँ पे कच्चा तेल और ऊपर से ऐड किया है। अगर आप कच्चा नहीं खाते हैं तो नॉर्मल पका हुआ भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये ड्राई लग रहा था तो इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल उसमें और ऊपर ऐड किया है।
अब इसे अच्छे से मिक्स करके हम किसी साफ़ कंटेनर में इसे स्टोर कर लेंगे। लेकिन आप ध्यान ज़रूर रखें कि जिस भी कंटेनर में आप इसे स्टोर कर रहे हैं वो बिल्कुल सूखा हुआ ना होना चाहिए और बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। और उसके बाद हम ऊपर से इसमें दो कप डाल देंगे विनेगर। ये बहुत ही अच्छा खट्टापन देगा हमारे अचार को। लेकिन अगर आप इसमें नींबू भी ऐड कर रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं, क्योंकि वो हमारे अचार को एक अच्छा खट्टापन दे देगा। इसके बाद इसे ढक्कन लगा करके अच्छे से हमें मिक्स करना है ताकि जो विनेगर है वो सारे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अभी हमारा अचार जो है तैयार हो गया है। इसे दो तीन दिन में ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, लेकिन तब तक हमें इसे अच्छे से हिलाते रहना है ताकि ये सारा मसाला जो है पूरे में अच्छे से मिलता रहे। तो I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस तरह की वीडियो डेली देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं कल एक और नई रेसिपी के साथ में। Till then bye bye and take care.